Alia Bhatt ने एक ड्रेस क्या रिपीट की कि शोर मच गया। पर क्या आपको पता है कि this is not the first time जब उन्होंने कपड़े रिपीट किए हैं। आलिया का रिकॉर्ड रहा है, आलिया ने बहुत बार कपड़े रिपीट किए हैं और वो कैमरे की नज़र में भी आई हैं। 2020 में जब रणबीर कपूर की बहन रिद्धिमा साहनी का बर्थडे था, तब उन्होंने फ्लोरल जिमरामैन समर ड्रेस को चुना था, जिसकी बेल स्लीव और डीप वी नेक इसे खास बना रही थी। आलिया ने इसी ड्रेस को दो साल पहले भी एक फिल्म के प्रमोशन के लिए पहना था। इसकी फोटोज भी उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की थी। उन्होंने बीट गर्ल स्लोगन वाला ये टॉप भी अलग-अलग मौकों पर पहना है और अलग-अलग बॉटम्स के साथ इसे पेयर करके पहना है। काम के सिलसिले में स्पॉट हुई आलिया ने ब्लू कलर की स्ट्राइप वाली ड्रेस पहन रखी थी, जिसमें क्लाउड मॉन्स्टर प्रिंट्स बने हुए थे। वहीं इस ड्रेस का लुक स्पोर्टी था। लेबल मीरा मिकाती की इस ड्रेस को आलिया 2020 से पहले 2018 में भी पहन चुकी हैं अपने फिल्म गली बॉय के डबिंग सेशन पर। अनीशा मल्होत्रा जैन की गोद भराई पर उन्होंने एक खूबसूरत ब्लू वेलवेट सूट पहना था और इसे एक स्टेटमेंट मांग टीके के साथ स्टाइल किया था। हालांकि आलिया ने यह सूट पहली बार नहीं पहना था, वो इससे पहले भी अपनी फिल्म डार्लिंग्स के प्रमोशन के दौरान इसे पहन चुकी हैं। लेबल राजा रमनीक के इस वेलवेट सूट्स ने कई वेडिंग और फेस्टिवल लुक्स को इंस्पायर किया था। 2021 में बात करते हैं, alia bhatt को संजय लीला भंसाली के ऑफिस के बाहर पैप किया गया था इस बेहद वाइब्रेंट पिंक और पर्पल फ्लोरल मैक्सी ड्रेस में। आलिया ने यही ड्रेस साल 2018 में अपने घर पर क्रिसमस सेलिब्रेशंस के लिए भी पहना था। 2019 में alia bhatt को धर्मा प्रोडक्शंस के ऑफिस के बाहर स्पॉट किया गया था इस बेहद cool tie and dye T shirt में। आलिया ने इसे पेयर किया था व्हाइट कार्गो पैंट्स के साथ और हॉट पिंक स्लाइड्स के साथ। आलिया ने यही टी शर्ट रणबीर कपूर के साथ अपने न्यूयॉर्क हॉलीडे पर भी पहना था और उन्हें इसमें एक फैन के साथ पोज करते हुए भी देखा गया था। alia bhatt ने जुलाई 2017 में एक इवेंट में ये लेस डिटेलिंग वाली खूबसूरत लाइट पिंक स्लीवलेस ड्रेस पहनी थी। आलिया ने इस मौके पर इस ड्रेस को एक क्रॉप्ड डेनिम जैकेट के साथ लेयर किया था। आलिया ने यही ड्रेस नवंबर 2017 में अलीबाग में shahrukh khan के बर्थडे सेलिब्रेशन के लिए भी पहनी थी, लेकिन इस बार बिना जैकेट के। आलिया ने साल 2020 में अपनी फैमिली और बेहद करीबी फ्रेंड्स के साथ अपनी मम्मी सोनी राजदान का बर्थडे सेलिब्रेट किया था। इस मौके पर आलिया ने अपने लुक को एक ऑफ शोल्डर मैक्सी ड्रेस में बेहद कूल और कैजुअल और मिनिमल रखा था। आलिया ने यही ड्रेस 2021 में नीतू कपूर, रणबीर कपूर और रिद्धिमा साहनी कपूर के साथ एक फैमिली आउटिंग के वक्त भी पहना था। फरवरी 2017 में कपिल के शो में पहुंची थी alia bhatt, जहां पर उन्होंने अपनी फिल्म बद्रीनाथ की दुल्हनिया को प्रमोट किया था। इस दौरान उन्होंने पहना था पायल सिंघल का ये solid navy blue co-ord set और इसे लेयर किया था एक सिल्वर स्लीवलेस जैकेट के साथ। यही कोऑर्ड सेट उन्होंने शाहिद कपूर के बर्थडे पर भी पहना था, लेकिन अलग जैकेट के साथ। 2018 की बात करते हैं, एक डबिंग स्टूडियो के बाहर निकलते वक्त रिप्ड डेनिम और इस बेहद cool double toned oversized denim jacket में उन्हें देखा गया था। उसी साल आलिया को एयरपोर्ट पर इसी डेनिम जैकेट में देखा गया था, जिसे उन्होंने ब्लैक जीन्स और ब्लैक लेदर बूट्स के साथ पेयर अप किया था। तो ऐसा बहुत बार हुआ है कि alia bhatt ने कपड़े रिपीट किए हों, रीस्टाइल स्टाइल किए हों। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, हमें कमेंट्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा।